Hello दोस्तों, मैं Upendra Singh Rajput report 24 into seven India में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूं farmani naaz। farmani naaz जो शिव भजन गाकर सुर्खियों में बनी singer farmani naaz की दमदार आवाज़ के सभी फैन हो गए हैं। इंडियन आइडल 2020 का हिस्सा रही फरमानी के शिव भजन गाने से मुस्लिम कट्टरपंथी नाराज़ हो गए हैं। फरमानी को धमकियां भी मिल रही हैं, पर फरमानी अपने काम पर फोकस कर रही हैं। अपनी जादुई आवाज़ से लोगों के दिल जीतने वाली farmani naaz के शिव भजन गाने पर खूब हंगामा हुआ पड़ा है। सावन के शिव भजन गाकर हर हर शंभू गाकर शिव भजन हर हर शंभू गाकर मुस्लिम कट्टरपंथियों के निशाने पर आई फरमानी की ज़िंदगी आसान नहीं रही। फरमानी ने हमेशा चुनौतियों का डट कर सामना किया। अभी हाल ही में उन्होंने अपना स्टूडियो भी बनवाया है। फरमानी के स्टूडियो का नाम नाज स्टूडियो रखा गया है। फरमानी ने इंडियन आइडल 12 में पार्टिसिपेट किया था। इसी शो में फरमानी को पहचान दिलाई, जबकि शो में अपनी जर्नी फरमानी को बीच में ही छोड़नी पड़ी, पर फरमानी ने कभी मेहनत करना नहीं छोड़ा। फरमानी के लिए बहुत ही मुश्किल था हर हर शंभू गाना। फरमानी ने बताया कि उन्होंने इस गाने के लिए बहुत ही मेहनत की। इससे इतनी मुश्किल इसे इतनी मुश्किल थे शब्द थे जो बोलने में उन्हें बहुत देर लगती थी। इस गाने को बनाने में म्यूजिक टीचर परमिंदर ने फरमानी की मदद की। शिव स्रोत का सही उच्चारण कैसे करना है, कैसे गाना है, ये सब फरमानी को परमिंदर ने बताया। फरमानी ने हिंदी और उर्दू सीखी है, उन्होंने संस्कृत नहीं पढ़ी है, इसलिए उन्हें संस्कृत के शब्द बोलने में दिक्कत हो रही थी। फरमानी ने ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत की और नतीजा आप सभी के सामने है। हर हर शंभू गाने में फरमानी ने हर एक मंत्र का सही उच्चारण किया है। इसी गाने की वजह से फरमानी को आज पूरे भारतवर्ष के लोग जानने लगे हैं। दोस्तों, वीडियो अच्छे लगे तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। धन्यवाद।